रूबर कोड और आप देखहे हैं हमारा चैनल मैडिको लाइफ लाइफ लाइन अगर आप हमारी चैनल मैडिको लाइफ लाइफ लाइन पढ़ने हैं तो हमारे चैनल मैडिकोज लाइब लाइन को सब्सक्राइब करना न बूलें फ्रेंट्स आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी हमदर्द माजून ब्रहमी के बारे में ये एक क्लासिकल दवाई है से यूनानी की जादतर कमपनिया बनाती है ये माजून ब्रहमी जो है न वो दिमाग की हर तरह की बिमारी और कमजोरी का बहुत ही अच्छा इलाज करती है दिमाग की कमजोरी है या कुछ भूलने की बिमारी है तो उस समय ये माजून ब्रहमी बहुत ही जादा एफेक्टिव है तो आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे माजून ब्रहमी के बैनिफेट्स इसके डोस और इसके इंग्रीडियन्स इसे किन जड़ी बूटियों से मिला कर बनाया गया है तो फ्रेंड से सबसे पहले हम आपको बताते हैं माजून ब्रहमी के कंटेंस इसे किन-किन जड़ी बूटियों से मिला कर बनाया गया है में कंटेंस जो है उसमें है ब्रहमी बूटि और बाधियान, किशनीज, खुश्क, शीरी, मगजे, पिस्ता, सत लेमुन, शक्कर, सोडियम, बेंजुन तो फ्रेंड से इसके में कंटेंस है इसमें और भी जड़ी बूटियां हैं यह हमने आपको में बताएं हैं हम आपको बताते हैं इसके बेनेफिट से आपको किन बिमारियों में यह बहुत जादा फाइद देगा माजुन ब्रहमी जो है वो ब्रेंड से रिलेटेट बिमारियां जैसे कुईते हावजा, दिमाग की कमजोरी यानि की मेमोरी कमजोर होना जैसी कोई भी आगर आप बात कर रहे हैं उसको भूल जाते हैं कोई भी बात याद आपको नहीं रहती है जो बच्चे पढ़ाई करते हैं उसे याद करने में उनको बहुत जादा प्रॉब्लम होती है याद करा हुआ उनकी मेमोरी से लॉस हो जाता है जिन लोगों का दिमाग कमजोर रहता है दिमाग के आसाब ठीक नहीं होते हैं तो ये आसाब को ठीक कर देता है इसके लिए बहुत ही फाइदे मन है ये ये मकवी आसाब है ये यानि नर्व टॉनिक है यानि की ये ब्रेन टॉनिक है जिन लोगों का दिमाग कमजोर रहता है भूलने की बिमारी रहती है बिमारी और दिमाग जो है वो बहुत जादा कमजोर हो जाता है भूलने की बिमारी की वज़ासे वो लोग बोल नहीं पाते हैं बोलने में बहुत जादा प्राब्लम होती है जो लोग जो बच्चे हकला कर बोलते हैं तो उन सब में भी ये बहुत ही जादा हैलफुल है दिमाग से रिलेटेड जितनी भी बिमारियां हैं उसमें ये ब्रहमी माजून ब्रहमी बहुत ही जादा इफेक्टिव है बहुत ही हैलफुल है आप इसका इस्तेमार करके देखें जो लोग बूड़े हो गए हैं उनका दिमाग कमजोर हो गया है उनके लिए भी ये बहुत ही जादा फाइदे मन है तो फ्रेंड्स हम आपको इसकी डोस बताते हैं आप इसका इस्तेमाल अपने डॉक्टर या हकीम की सलह से ही करें वैसे आप इसे सुबह 10 ग्राम 250 एमेल दूद के साथ या पानी के साथ ले सकते हैं वैसे दूद के साथ लेना बहुत ही जादा फाइदे मन्द होगा तो फ्रेंड्स अगर आपको कोई konfusion है तो आप हमें comment में जरूर पूचे या हम number दे रहे हैं तो वहाँ पर भी आप contact कर सकते हैं हम आपका अंसर करेंगे, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आये, तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स, हमारी चैनल मेडिकोज लाइव लाइव लाइन को सब्सक्राइब करना न भूलें, थैंक्यू फ्रेंड्स